हलो फ्रेंड्स वेल्कम टो आई चैनल मल्टी रोज लाइफ दोस्तों आज हम आपको बताएंगे नीवू के आश्चर जनक फायदे हैं साथियों हम इस चैनल में आपके लिए आयुरवेदिक और घरेलू उपाईल लेकर आते हैं और हम जो भी जानकारियां और नुस्खे आपको बताते हैं वे पूरी रिजर्च और एक्सपर्ट्स के राय से होते हैं ताकि आप हमेशा स्वास्त और खुशहार रहें यदि आप चाते हैं कि हल्से रिलेटेड जानकारियां आप तक पहुंचती रहें तो आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि सबी नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहें दोस्तों नीबू एक ऐसा फ़ल है जिसका हम देनिक जीवन में नियमित उप्योग करते हैं और साथ ही इसके अनिक फायदे भी है बारत में बहुत परकार के नीबू पाय जाते हैं नीबू सालोबर असानी से मिलता रहता है गर की साफ सफाई में भी इसका बहुत उप्योग किया जाता है इसका उप्योग भोजन और सलादे थियादी को और भी स्वादिश्ट मना देता है नीबू में कई पोशक तक पाय जाते हैं जैसे कैलशियम, पोटेशियम, मेगनीशियम, आयरन, विटामिन, A, C, B और प्रोटीन, कार्बोहाइडरेट भी पाय जाते हैं यह सबी सेहत के लिए लाबदायक होते हैं अपने कीवार डॉक्टर से भी सुना होगा जो नीबू पानी पीने की सलहा देते हैं दोस्तों यह काफी फायदेवन होता है और नीबू में रोक परतीरोदक्षमता बढ़ाने की प्रोपरटीज भी होती है नीबू सौंधरिये में भी सायक होता है तो आईए जानते हैं नीबू से होने वाले फायदों के पारे में नीबू में कुछ ऐसे कंपाउंट्स पाय जाते हैं जो लीवर में पितरस के प्रोड़क्शन को बढ़ा देते हैं जिससे पाचन सही रहता है और ये पाचन तंत्र से विशेले प्रधारतों को निकालने में मदद करते हैं रोज एक गिलास नीबू पानी का सेवन करने से पेट की बदहस्जमी पेट का फोलना खट्टी डखारे आना और अपच्च के लक्षन ठीक हो जाते हैं दोस्तो सुबा उटकर एक गिलास नीबू पानी पीने से शरीर की सफाई हो जाती है नीबू पानी बाइल जूस बनाने में मददकार है बाइल जूस खाने को पचाने का काम करता है नीबू रक्त को साफ करता है और साथ ही नई रक्त को शिकाओं की निर्मान में भी ये सायब होता है ये आपकी स्किन को भी सभाफ कर देता है और साथ ही इसमें मौझूद विटामिन सी स्किन की जुर्णियों को कम करता है और ये चेहरे के दाग धबो को दूर करने में भी सायब होता है चेहरे पर यदि किसी पर कार के काले धबे हो गए हैं तो आप नीबू को चेहरे पर प्रते दिन रगणे और गुन-गुने पहनी से चेहरा दो ले एक हफ़ते में आपको अपने चेहरे के दाग हलके होते नजर आएंगे दोस्तों आजकल काले दाग की समझ जासे काफी लोग जूज रहे हैं मेंगे इलाज के बावजूद भी कोई खास असर नहीं हुआ है तो आप नीबू के चिलकों पर मलाई और शहद लगा कर अपने चेहरे के उस हिस्से को हलका हलका रगणे कुछ ही दिने में आपको काले दाग हलके होते नजर आएंगे और धीरे धीरे खतम हो जाएंगे दोस्तो आपकों के नीचे डाग सरकल से यदि आप परेशान है तो नीबू के चिलकों पर मलाई लगा कर डाग सरकल बर हलके हलके हाथों से रगणे और थोड़ी दीर तक रखकर गुनगुने पानी से दोले ऐसा लगबख एक हफ़ते तक करें आपको काफी फ़क नजर आएगा दोस्तो यदि आप बहुत मोटे हैं और अपने मुटापे से परेशान हैं और इसे कम करना चाहते हैं दोस्तो अपना वज़न कम करने के लिए आप नीबू की साहता ले सकते हैं हर रोस एक गिलास पानी में नीबू नी चोड़कर उसमें शहद मिलाकर पीने से मुटापा कम होता है नीबू में मौजूद पोशक तक शरीर हाइडरेट और ऑक्सिजन से भरवू रखते हैं जिससे हमें और जा ताजा और पुर्ण चीवन का अनुभव होता है साथ ही नीबू में नेगेटिव चार्ज आइरन होता है जो पाचन तंतर में पहुंचते ही इंस्टेंट एनरजी प्रदान करता है दोस्तो नीबू शरीर में पानी की तरह काम करता है ये मुट्राश्य के माग को साफ करता है और पी-च लेवल को भी सही रखता है और हामफुल वैक्टिरिया को बनाने से भी रूपता है ये मुट्रमाग को इंफेक्शन से बचाय रखता है दोस्तो शरी के कुछ हिस्से जैसे कोहनी, पेरिकेट टकने, उंगलियों के उपर का हिस्सा ये सब हमारी तुचा का डाग दिखते है यानि कि इन पर कालापन आ जाता है तो इन पर नियमित रूप से नीबू का रस लगाएं और मसाज करें इनकी रंगत भी साफ हो जाएगी दोस्तो नीबू पानी विटामिन सी और प्रोटेशियम के गुणों से भरपूर होता है जो रोग परतीरोधक्षम तवको बूस्ट करने का काम करता है जिससे आप बिमारियों से बचे रहते हैं तो दोस्तो यह हमने आपको बताया नीबू के फाइदे हमें उम्मीद है हमारे द्वरादी के यह जानकारिया आपके लिए लाद दायक होगी एफी ही जानकारिया हम आपके लिए आगे भी लाते रहेंगे बाए, टेक केर, बी हैपी, धन्यवाद